अस्सलाम वालेकुम, welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज 30 अप्रैल 2021 इंग्लैंड की ताज़ा तरीन खबरें लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं। शामिल करेंगे इंग्लैंड हुकूमत को मिलियन पाउंड्स का नुकसान का सामना, यूरोपीय यूनियन की नए कानून की मंजूरी, अहम खबर, इंग्लैंड रेड क्रॉस की इलीगल इमिग्रेंट्स पर रिपोर्ट, तारकिन वतन के लिए बड़ी खुशखबरी, इमिग्रेशन कानून में तब्दीली। तो इन तमाम खबरों की तफसीलात जानने के लिए आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा और वीडियो को आगे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी यूरोप की और यूके की खबरों से आगाह रह सकें। और अगर आप में से हमारे चैनल पर कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो पसंद आती है तो लाइक लाजमी कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अहम तरीन खबरों की जानिब। आज की पहली खबर को शामिल करेंगे इंग्लैंड हुकूमत को मिलियन पाउंड्स का नुकसान का सामना। वायरस कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान हुकूमत को 261 मिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है। सुपरमार्केट जॉइंट ने कहा है कि 6 मार्च तक के साल में हमारे साथियों और लोगों को कोरोना वायरस से महफूज रहने में मदद के लिए कोविड अखराजात बहुत ज़्यादा थे। उन्होंने तवक्को ज़ाहिर की है कि अगले साल में इसके मुनाफे में इजाफा होगा। माह रवा के दौरान उन्होंने कहा है कि कोरोना वायरस पेंडेमिक के दौरान को जारी रखने के लिए तकरीबन 900 मिलियन पाउंड के अखराजात के बाद मुनाफे में ज़बरदस्त कमी का ऐलान किया था। जानिब बरतानिया में कोरोना वायरस के खिलाफ वैक्सीनेशन का सिलसिला कामयाबी के साथ जारी है। कोरोना वैक्सीनेशन के लिए 42 ईयर्स तक की उम्र के अफराद को भी शामिल कर लिया गया है। सेक्रेटरी सेहत ने कहा है कि वैक्सीनेशन के मंसूबे को तौसी देने का सिलसिला जारी है जिसके मुस्बत नताइज मुरत्तब हो रहे हैं। उन्होंने सोशल मीडिया के ज़रिए अवाम को बताया कि वैक्सीनेशन रोल आउट गैर मामूली तौर पर बहुत मुस्बत जा रहा है। की रफ्तार हैरत अंगेज़ है। 42 और 43 ईयर्स की उम्र के तमाम 1.3 मिलियन अफराद को एनएचएस के ज़रिए वैक्सीन के लिए के लिए मदा किया जाएगा। हेल्थ सर्विस की ऑनलाइन बुकिंग सर्विस का वेब लिंक भी जारी किया है जिससे अवाम बराह रास्त इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा एक स्टडी से जाहिर हुआ है कि शिफ्टों में काम करने वालों का कोरोना टेस्ट मुस्बत आने और इलाज के लिए इनके अस्पतालों में इनके दाखिला कराए जाने का इम्कान ज़्यादा होता है। रिपोर्ट के मुताबिक शिफ्टों में काम करने वालों का कतई नज़र काम की नौइयत के कोरोना का शिकार होने के हादसा ज़्यादा होते हैं। रिसर्चर्स ने शिफ्टों में काम करने वालों के लिए ज़्यादा महफूज हालात कार की ज़रूरत पर जोर दिया है। रिसर्च ने बरतानिया की स्टडी के डाटा का जायज़ा लेने के बाद अस्पताल में मौजूद कोरोना के मरीजों के डाटे से इसका मुवाज़ना करके ये राय कायम की है। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब जो कि यूरोपीय यूनियन के नए कानून की मंजूरी, अहम खबर। यूरोपीय यूनियन की पार्लियामेंट ने 28 अप्रैल के रोज़ एक ऐसे कानून को मंजूरी दी है जिससे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के लिए ऐसे तमाम मवाद को फौरी तौर पर हटाना लाजमी होगा जो शिद्दत पसंदी के ज़मूर में आते हैं। अगर कोई कंपनी ऐसा करने में नाकाम रहती है तो इसे अपनी बैनुल अक़वामी आमदन का चार फ़ीसद तक का जुर्माने का सामना भी करना पड़ सकता है। इस कानून के मुताबिक अगर यूरोपीय यूनियन से बाहर का मुल्क भी ऐसी कोई शिकायत करे तो इस पर भी अमल करना लाजमी होगा। अलबत्ता जिस मुल्क में ऐसा हुआ होगा उसे इस बात का तजज़िया करने के लिए 72 आवर्स का वक्त मिलेगा कि आया वो मवाद वाकई ही इस दायरे में आता है, क्या इससे बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हुई है और क्या वाकई वो शिकायत दुरुस्त है या नहीं। इस कानून के तहत तालीम, सहाफ़त, किसी ख़ास फ़न पारे और तहकीक के मकसद से अगर कोई ऐसा मवाद है तो भी हासिल होगा। कानून में ऑनलाइन की छोटी और गैर पेशा वराना कंपनियों को भी बाज़ रियायतें दी गई हैं। यूनियन के रुकन ममालिक ने इस हवाले से गुज़श्ता दिसंबर में इत्तफाक किया था, जिसकी तमाम अरकान पार्लियामेंट ने हमायत की और इसे बगैर किसी तरमीम के वोटिंग के बगैर ही मंजूर कर लिया गया। इस जानिब यूरोपीय यूनियन ने इस कानून को मुतवाज़न और अच्छा बताते हुए कहा है कि इसमें एक तरफ जहां इज़हार की आज़ादी का ख्याल रखा गया है, वहीं इससे ऑनलाइन की सिक्योरिटी भी बेहतर होगी। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब, जो कि इंग्लैंड रेड क्रॉस की इलीगल इमिग्रेंट्स पे रिपोर्ट। बरतानवी रेड क्रॉस की रिपोर्ट में कहा गया है कि असाइलम सीकर्स, इलीगल इमिग्रेंट्स महीनों अब बल्कि बरसों से गैर महफूज गंदी रिहाइश गाहों में अपने क्लेम के फैसले के इंतज़ार में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। में कहा गया है कि इनके कपड़े गंदे हो चुके होते हैं और इनकी जानिब से तिब्बी इमदाद की दरख्वास्त नज़रअंदाज कर दी जाती है और इनके सामान की बिला इजाज़त तलाशी ली जाती है। रिपोर्ट में कहा गया है कि इन लोगों को रिहाइश के लिए जो कमरे दिए गए हैं वो इंतहाई ख़राब हैं, जिसका अंदाज़ा इस तरह लगाया जा सकता कि हाल ही में एक कमरे की छत गिर गई थी। रिपोर्ट में ख़वातीन की हालत पर ख़ास तौर पर तशवीश का इजहार किया गया है, जिन्हें जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है। इनको गैर अखलाकी कामों के लिए स्मगलिंग किया जाता है और होटलों और होटल्स में मर्दों के साथ रखा जाता है, जहां बाज़ औक़ात अमले के अफराद सिर्फ मर्द होते हैं, जिसकी वजह से वो अपने कमरे से निकलते हुए भी खौफ महसूस करती हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि गुज़श्ता साल जनवरी से रवां साल फरवरी के दौरान रेड क्रॉस की टीमों ने असाइलम की रिहाइश गाहों में मुकीम ऐसे 400 से ज़्यादा अफराद की मदद की जो खुदकशी पर मजबूर हो रहे थे। इनमें हामला ख़वातीन, बच्चे और माजूर अफराद शामिल थे। अदारे के चीफ एग्जीक्यूटिव ने बताया है कि हमें असाइलम सीकर्स की रिहायशी सहूलतों के हवाले से बहुत ज़्यादा तशवीश है, जिन्हें अपनी दरखास्तों की प्रोसेसिंग के लिए महीनों इंतज़ार करना पड़ता है। उन्होंने कहा है कि हम समझते हैं कि बदतरीन और नाकाबिल तसव्वुर जंगों, हलाक किए जाने के ख़तरे और तशद्दुद के खौफ से जान बचाकर वतन छोड़कर आने वाले लोग बरतानिया में एक महफूज और साफ़ सुथरी पनाहगाह के हकदार तो होने ही चाहिए। उन्होंने हुकूमत की तरफ से इस बात से इत्तफाक किया है कि असाइलम सिस्टम में इस्लाह की ज़रूरत है, लेकिन असाइलम के लिए दो तरह के तरीक़ेकार पर तशवीश का इजहार किया और कहा कि होम ऑफिस को बाइख्तियार हुकूमतों और चैरिटी से मिलकर पनाह गज़ीनों के लिए मज़ीद कम्यूनिटी रिहाइश गाहों का इंतज़ाम करना चाहिए। ये रिपोर्ट मुख्तलिफ पनाह गाहों में मुकीम एक सौ से ज़ायद अफराद से की गई बातचीत गुज़श्ता साल तीस हज़ार से ज़्यादा अफराद की खिदमात अंजाम देने वाले रज़ाकारों के बयानात की बुनियाद पर तैयार की गई है। रिपोर्ट में सिफारिश की गई है कि फ़ौजी बैरकों को पनाहगाहों के तौर पर इस्तेमाल करने का सिलसिला बंद किया जाए और असाइलम सीकर्स की दरखास्तों की प्रोसेसिंग की रफ्तार तेज़ की जाए। होम ऑफिस के तर्जमान ने असाइलम सीकर्स की पनाहगाहों के हवाले।
इन तमाम दावों को मुस्तरद करते हुए दावा किया है कि हम हमेशा असाइलम सीकर्स की सेहत और तंदुरुस्ती को संजीदगी से देखते हैं। तर्जुमान ने कहा है कि कोरोना के दौरान असाइलम सीकर्स की तंदुरुस्ती और बहाली के लिए आर्जी पनाह गाहें ज़रूरी हैं। हैं अगली खबर की जानिब, जो कि तारकीन वतन के लिए बड़ी खुशखबरी, इमिग्रेशन कानून में तब्दीली। सदर जो बाइडन ने इमिग्रेशन इस्लाहात का बिल कांग्रेस में पेश करते हुए तारकीन वतन को कानूनी और शहरी हैसियत देने की तजावीज़ दे दी है। गैर मुल्की खबर रसां अदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सदर ने पुलिस सिस्टम में बेहतरी और इमिग्रेशन इस्लाहात का बिल कांग्रेस के मुश्तरका इजलास में पेश किया है। सदर जो बाइडन ने बिल में ख़ानदानी मनसूबे का भी ऐलान किया है। सदर जो बाइडन ने ख़ानदानी मनसूबाबंदी के लिए बच्चों और तालीम के लिए 1.8 ट्रिलियन डॉलर की सरमाया का ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि मनसूबे से अमरीका में हुकूमत के किरदार को तब्दील किया जा सकता है। उन्होंने कोरोना वबा के पेश नज़र अमरीका में बच्चों की देखभाल, यूनिवर्सल प्री स्कूल, मुफ्त कम्युनिटी कॉलेज के लिए 225 अरब डॉलर और माँ बाप को कम अज़ कम 250 डॉलर माहाना अदायगी की तजावीज़ भी दी है। अमरीकी सदर ने अपने खिताब में कहा है कि कानून नाफिज करने वाले अदारों और अवाम के दरमियान एतमाद होना चाहिए। अरकान पार्लियामेंट की तरफ से मौके पर पुलिस इस्लाहाती बिल मंजूर करें। जो बाइडन ने कहा है कि कॉन्फ्रेंस इमिग्रेशन कानून में इस्लाहात मंजूर करे, क्योंकि तारकीन वतन ने कोरोना वबा के दौरान अमरीका की बहुत खिदमत की है। लिहाजा हज़ारों तारकीन वतन जिनके पास कानूनी और शहरी हैसियत नहीं है, इन्हें कानून कानून की भी तजावीज़ दे डाली और इनको कानूनी हैसियत दी जाए। ये थी आज की अहम तरीन अपडेट्स जो आप लोगों के साथ शेयर की गई हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। इसी के साथ मिलती हूँ फिर मैं आप सबसे लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।